सवाल नंबर छः देखिए, कहता है गुणनखंड ज्ञात करें। ए नंबर सवाल है x square minus three x minus अट्ठाईस, इसका गुणनखंड करना है। तो यहाँ देखिए सबसे पहले क्या करते हैं कि एक्स स्क्वायर में इससे हम गुना करते हैं तो माइनस अट्ठाईस एक्स स्क्वायर होगा, इसमें इससे गुना करेंगे तो बीच वाला पद कितना है माइनस थ्री एक्स है। माइनस थ्री एक्स को आपको दो टुकड़ा में करके लिखना है, जिसको जोड़ घटाव करने पर इतना हो जाए और गुना करने पर इतना हो जाए। तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं माइनस सात एक्स प्लस चार एक्स, माइनस सात एक्स में चार एक्स को जोड़िएगा तो इतना हो जाएगा, इसमें इसे गुना करेंगे तो इतना हो जाएगा। तो एक्स स्क्वायर है तो यहाँ लिखेंगे x square minus three x है तो इसको हम लिखेंगे माइनस सात एक्स प्लस चार एक्स, तो इसमें इसको जोड़िएगा तो इतना हो जाएगा, माइनस कितना है अट्ठाईस, ये दोनों में कॉमन है एक्स, यहाँ बचेगा एक्स माइनस सात एक्स में एक्स को हम कॉमन कर लिए हैं, बचा कितना सात, प्लस ये दोनों में कॉमन है चार, यहाँ बचेगा x minus plus minus minus, अट्ठाईस में चार कॉमन है तो यहाँ कितना बचेगा सात। देखिए एक्स माइनस सात एक्स माइनस सात दोनों में है तो इसको हम कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ बचा एक्स प्लस चार, तो इसको हम गुणनखंड किए तो इतना आया, यही ये सॉल्यूशन है। अब बी नंबर सवाल देखिए, इसमें दिया हुआ है एम स्क्वायर माइनस पाँच एम माइनस चौदह, इसका गुणनखंड करना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि इसमें इससे गुना करते हैं तो माइनस चौदह एम स्क्वायर, इसका बीच वाला पद है माइनस पाँच एम, तो इसको जो है हम दो टुकड़ा करेंगे, जिसको जोड़ घटाव करने पर इतना हो जाए और गुना करने पर इतना हो जाए, ठीक है। तो माइनस सात एम और प्लस टू एम, तो इसमें इसको जोड़ेंगे तो इतना होगा और इसमें इससे गुना करेंगे तो इतना हो जाएगा। देखिए इसको हम लिखते हैं एम स्क्वायर और माइनस पाँच एम है तो इसको हम लिखेंगे माइनस सात एम प्लस टू एम और माइनस चौदह है, ये दोनों में देख रहे हैं कि कॉमन जो है एम कॉमन है तो यहाँ बचेगा एम माइनस इसमें बचेगा सात प्लस ये दोनों में कॉमन है दो, तो यहाँ बचेगा एम माइनस यहाँ बचेगा सात, दोनों में एम माइनस सात है तो एम माइनस सात को हम कॉमन कर लेते हैं, तो ये कॉमन हो गया, बचा कितना एम प्लस ये कॉमन हो गया तो बचा दो, तो इसको हम गुणनखंड किए तो इतना आया, यही आपका आंसर हो जाएगा।
सी नंबर सवाल देखिए, दिया हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स माइनस बयालीस, इसको गुणनखंड करना है। तो सबसे पहले देखिए एक्स स्क्वायर में माइनस बयालीस से गुना करिए तो माइनस बयालीस एक्स स्क्वायर होगा। बीच वाला पद कितना है तो माइनस ग्यारह एक्स है। अब देखिए माइनस ग्यारह एक्स है, इसको दो टुकड़ा करके हम लिखेंगे ताकि जोड़ घटाव करने पर इतना हो जाए और गुना करने पर इतना हो जाए। तो यहाँ देखिए माइनस चौदह एक्स और प्लस तीन एक्स, माइनस चौदह एक्स में तीन एक्स को जोड़िएगा तो इतना हो जाएगा और इसमें इसे गुना करिएगा तो इतना हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स है तो इसको हम लिखेंगे माइनस चौदह एक्स प्लस तीन एक्स। जब इसको सॉल्व करिएगा तो इतना ही हो जाएगा। तो ई लिखिए चाहे ई लिखिए, दोनों क्या है बराबर है। माइनस कितना है बयालीस। अब चेक करिए कि इसमें कॉमन कितना है। ठीक है, तो इसमें भी एक्स है इसमें भी एक्स है, तो एक्स को हम कॉमन कर लेते हैं। इसमें बचेगा क्या एक्स माइनस है, चौदह एक्स में ई कॉमन हो गया है तो बचा कितना चौदह, प्लस है तो यहाँ लिखेंगे प्लस। अब इसमें देखिए कि कॉमन कितना है, तो इसमें भी तीन है इसमें भी तीन है, तो तीन कॉमन कर लेते हैं। यहाँ बचेगा एक्स माइनस है तो प्लस माइनस माइनस होगा, बयालीस में तीन कॉमन है तो बचेगा कितना चौदह। अब इसमें इसमें देखिए दोनों में देख रहे हैं कि x माइनस चौदह है तो x माइनस चौदह को हम कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ बचेगा x प्लस ये कॉमन हो गया, बचा कितना तीन, तो इसको गुणनखंड करिएगा तो इतना आएगा, यही आपका आंसर होगा। अब डी नंबर सवाल देखिए, दिया हुआ है वाई स्क्वायर माइनस चार वाई माइनस इक्कीस, इसको गुणनखंड करना है तो इसमें इससे गुना करेंगे तो माइनस इक्कीस वाई स्क्वायर, बीच में कितना है माइनस चार वाई। देखिए इसको जो है दो टुकड़ा करके लिखना है, जिसको जोड़ घटाव करने पर इतना हो जाए और गुना करने पर इतना हो जाए। तो माइनस सात वाई और प्लस तीन वाई, तो सात वाई में देखिए माइनस सात वाई में तीन वाई जोड़ेंगे तो इतना हो जाएगा और इसमें इसे गुना करेंगे तो इतना हो जाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए वाई स्क्वायर है तो लिखिए वाई स्क्वायर माइनस चार वाई है, इसको हम लिखेंगे माइनस सात वाई प्लस तीन वाई, तो इसमें इसको जोड़िएगा तो इतना हो जाएगा। तो ई लिखिए चाहे ई लिखिए, दोनों क्या है एक है, माइनस क्या है इक्कीस। अब इसमें देखिए कि कॉमन कितना है, तो वाई कॉमन है तो यहाँ बचेगा वाई माइनस इसमें बचेगा सात। अब इसमें चेक करिए कॉमन कितना है, तो प्लस ये दोनों में देख रहे हैं तीन कॉमन है, यहाँ बचेगा वाई माइनस इक्कीस है, इक्कीस में तीन से भागा दीजिए तो कितना बचेगा सात।
अब इसमें देखिए कि दोनों में y माइनस सात है तो y माइनस सात को हम कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ बचेगा y प्लस इसमें बचेगा तीन, यानी कि इसको हम गुणनखंड किए तो इतना आया, यही आपका आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर सात देखिए, कहता है गुणनखंड ज्ञात करें। ये नंबर सवाल है, दिया हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस तीस एक्स प्लस दो सौ सोलह, इसका गुणनखंड ज्ञात करना है। तो देखिए दो सौ सोलह में एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो होगा दो सौ सोलह एक्स स्क्वायर, बीच में आपको दिया हुआ है माइनस तीस एक्स, ये पद है इतना, इसको दो टुकड़ा करके लिखना है, जिसको गुना करने पर इतना और जोड़ घटाव करने पर इतना हो जाए। तो देखिए माइनस अठारह एक्स और माइनस बारह एक्स, ये दोनों को जोड़िएगा तो इतना हो जाएगा और ये दोनों में गुना करेंगे तो इतना हो जाएगा, ठीक है। तो इसको देखिए लिख रहे हैं एक्स स्क्वायर माइनस अठारह एक्स माइनस बारह एक्स प्लस दो सौ सोलह, ये दोनों में कॉमन है एक्स, तो एक्स को कॉमन कर लिए, इसमें बचेगा एक्स माइनस एक्स कॉमन हो गया तो इसमें बचा अठारह माइनस है, ये दोनों में कॉमन है बारह तो बारह को कॉमन करते हैं, इसमें बचेगा एक्स। देखिए यहाँ पे माइनस हम कॉमन किए हैं, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ हमको लिखना होगा माइनस, तो माइनस माइनस प्लस, दो सौ सोलह में बारह से भाग दीजिए तो यहाँ बचेगा अठारह। अब देखिए ये दोनों में कॉमन है एक्स माइनस अठारह, तो इसको हम कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ बचेगा क्या एक्स माइनस, इसमें बचेगा बारह, तो इसको हम गुणनखंड किए तो इतना आया, ठीक है। सवाल number B, x square minus x minus नब्बे, इसका गुणनखंड करना है। तो देखिए एक्स स्क्वायर में माइनस नब्बे से गुना करेंगे तो माइनस नब्बे एक्स स्क्वायर होगा, ठीक है। और बीच वाला पद है माइनस एक्स, तो इसको जो है आपको दो ऐसा टुकड़ा करना है जिसको जोड़ घटाव करने पर इतना और गुना करने पर इतना हो जाए, ठीक है। तो यहाँ देखिए माइनस दस एक्स प्लस नौ एक्स, तो इसमें इसको जोड़ेंगे तो इतना हो जाएगा और इसमें इससे गुना करेंगे तो इतना हो जाएगा, ठीक है। तो इसको देखिए लिख रहे हैं एक्स स्क्वायर माइनस एक्स को हम लिखेंगे माइनस दस एक्स प्लस नौ एक्स, तो इसमें इसको जोड़िएगा तो फिर इतना ही हो जाएगा और माइनस नब्बे है। ये दोनों में कॉमन देखिए क्या है, एक्स कॉमन है तो एक्स हम कॉमन कर लिए, इसमें बचा एक्स माइनस, इसमें बचेगा दस। ये दोनों में देखिए कितना कॉमन है, तो नौ दोनों में है तो प्लस नौ को हम कॉमन करते हैं, तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस नब्बे में नौ कॉमन कर लिए हैं तो बचेगा कितना दस। दोनों में एक्स माइनस दस है तो इसको हम कॉमन कर लेते हैं, तो इसमें बचेगा क्या एक्स प्लस है, ये कॉमन हम कर लिए हैं तो बचा कितना नौ, तो इसको गुणनखंड किए तो इतना आया, यही आपका सॉल्यूशन है।
सी नंबर सवाल देखिए, इसमें दिया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस दस एक्स प्लस इक्कीस, इसका गुणनखंड करना है। तो पहले इसमें इससे गुना करेंगे तो होगा इक्कीस एक्स स्क्वायर और बीच वाला पद आपको दिया हुआ है दस एक्स, तो इसको जो है आपको दो टुकड़ा करना है इसको, जिसको गुना करने पर इतना और जोड़ घटाव करने पर इतना हो जाए। तो यहाँ देखिए सात एक्स और तीन एक्स, दस एक्स लिखिए चाहे सात एक्स प्लस तीन एक्स लिखिए, दोनों क्या है बराबर है, ठीक है। तो ये दोनों को हम अगर जोड़ते हैं तो इतना हो जाएगा, इसमें इसे गुना करेंगे तो इतना हो जाएगा। तो देखिए इसको हम लिख रहे हैं एक्स स्क्वायर है तो इसको हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस दस एक्स को हम लिख सकते हैं सात एक्स प्लस तीन एक्स, तो ये दोनों को जोड़ेंगे तो फिर इतना ही हो जाएगा, प्लस क्या है इक्कीस है। ये दोनों में देखिए कॉमन कितना है तो एक्स कॉमन है, यहाँ बचेगा एक्स प्लस इसमें बचेगा सात, प्लस है तो प्लस, ये दोनों में कॉमन है तीन, तो यहाँ बचेगा एक्स प्लस सात, इक्कीस में तीन कॉमन है तो बचा कितना सात। ये दोनों में देखिए एक्स प्लस सात कॉमन है तो एक्स प्लस सात हम यहाँ पे कॉमन कर लेते हैं, तो इसमें क्या बचेगा एक्स प्लस है, ये कॉमन हो गया, बचा कितना तीन, तो इसको हम गुणनखंड किए तो इतना हुआ, यही आपका आंसर हो जाएगा। अब डी नंबर सवाल देखिए, x square minus a plus एक बटा ए इंटू एक्स प्लस वन, ठीक है, इसका गुणनखंड करना है। तो यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर माइनस ए में एक्स से गुना करेंगे तो हो जाएगा minus a x, minus plus minus एक बटा ए में एक्स से गुना करेंगे तो हो जाएगा एक बटा ए एक्स प्लस वन, ठीक है। तो देखिए इसमें इससे गुना करिएगा तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, देखिए इसमें इससे हम गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर, तो इसको जो है आपको दो टुकड़ा करना है इसको, ताकि जोड़ घटाव करने पर इतना हो जाए और इसमें इसमें गुना करें तो इतना हो जाए, ठीक है। तो इसमें इसमें गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा और इसमें इसको जोड़ेंगे तो फिर इतना हो जाएगा। अब देखिए कि इसमें कॉमन क्या है, एक्स कॉमन है, तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस, इसमें बचेगा ए, माइनस है तो यहाँ लिखेंगे माइनस। इसमें और इसमें देखिए क्या कॉमन है, तो एक बटा ए हम कॉमन कर लेते हैं, ठीक है, एक बटा ए हम कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ बचेगा एक्स, यहाँ प्लस है तो यहाँ लिखेंगे माइनस, तो माइनस माइनस प्लस, यहाँ एक है और इसमें हम एक बटा ए कॉमन किए हैं तो यहाँ लिखेंगे ए, तो इसमें इससे गुना करिएगा तो कितना बचेगा एक बचेगा। अब दोनों में x माइनस ए है तो x माइनस ए को हम कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ बचेगा x माइनस, ये तो कॉमन हो गया है, बचा कितना एक बटा ए, तो इसको हम गुणनखंड किए तो इतना आया, यही आपका आंसर हो जाएगा।
तो इस एक्सरसाइज के जितने भी क्वेश्चन था हम सबको सॉल्व कर दिए। अब हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली थ्री सी, ठीक है। तो उसका वीडियो हम अलग बनाएंगे, तो जब तक के लिए इसको पढ़िए।